तो दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि चिकन कुछ ज़्यादा ही डर चुका था, लेकिन इसके बावजूद इन तीनों ने उसे जाने नहीं दिया और उसे पकड़ के चिकन लेग पीस बना के बड़े चाव से खा रहे थे। उसी टाइम में चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि उसके domain ने माउंटेन के आधे के आधे हिस्से को अभी तक कवर करके रखा है, लेकिन चैंग को अभी के अभी पूरे अपने माउंटेन को कवर करना था ताकि वो पूरी domain को फैला सके। और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर वो इंटरनल बॉडी का यूज करता है तो इससे कई सारे लोगों को खतरा हो सकता है और इन तीनों डीमन के मुकाबले कई सारे डीमंस यहाँ पे आ जाएंगे और ये उसे संभाल नहीं पाएंगे। लेकिन तभी चैंग की नजर इमॉर्टल सॉर्ड के ऊपर पड़ती है, जिसके बाद वो इमॉर्टल सॉर्ड को लेके जाता है और वो जमीन पे गाड़ के उससे कहता है कि अब तुम अपनी इमॉर्टल ट्रेजर वाली ब्लड को रिलीज करो, जिसके बाद कई सारे डीमंस यहाँ पे भागते हुए आएंगे और मुझे कई सारे पॉइंट मिल जाएंगे। वो तीनों डीमन आपस में बात करते हुए कहते हैं कि मास्टर को अचानक से क्या हो गया। इस पे स्नेक आगे से कहता है कि मास्टर के अपने तरीके होंगे कल्टीवेट करने के, तभी तो वो इतने शक्तिशाली हैं। लेकिन हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे वेट करते करते चार घंटे बीत जाते हैं, जिसपे वो सभी लोग आराम से सो रहे थे और चैंग काफी तेज गुस्सा हो जाता है और वो सॉर्ड के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है कि तू किसी काम की नहीं है, नाजायज सॉर्ड। चैंग की इतने जोरों से चिल्लाने की वजह से उन चारों को होश आ जाता है और वो चारों जमाई लेते हुए सोचते हैं कि कौन कुत्ता इतनी जोरों से भूख रहा है। चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है। उसी टाइम पे कियान चैंग के पास आता है और उससे कहता है, भाऊ मन्ने पता छे कि प्रॉब्लम है। कियान चैंग से कहता है, भाऊ आप पीछे जो चार मुस्तंडे देख रहे हैं ना, इनके भयानक एनर्जी की वजह से किसी भी डीमन के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो यहाँ पे आके इस सॉर्ड के ऊपर जरा सा भी हक दिखा सके। और वो चारों आगे से बड़े खतरनाक तरीके से पोज दे रहे थे और दिखा रहे थे कि वो सभी बाहुबली हैं। और चैंग उन लोगों की तरफ देखते हुए कहता है, अच्छा तो ये तुम्हारी वजह से हो रहा था। वहीं पे वो तीनों बड़े आराम से कियान की तारीफ कर रहे हैं कि तुमको काफी अच्छी तारीफ कर लेते हो। लेकिन उसी टाइम पे टियान चुटकी बजाता है और वो एक ही झटके में उन चारों के कल्टीवेशन को फिर से लेवल वन पे ले आता है, जिससे वो तीनों बिल्कुल उस तरह से पिचक जाते हैं जैसे किसी ने गुब्बारे से हवा निकाली हो। खैर इसके बाद चैंग शॉट की तरफ आगे बढ़ता है और उसे हंसते हुए कहता है,
तू तो गया बेटे।
वो शॉट इतना ज्यादा डर जाती है कि डर के मारे तुरंत वहां से भाग जाती है। लेकिन चैंग उसको पकड़ लेता है और उसे कहता है कि जाओगी कहाँ पे, जिसके बाद वो शॉट को सेक्सी तरीके से बांध देता है और वो शॉट भी आगे से सेक्सी तरीके से आवाजें निकालने लगती है। और चैंग उसकी तारीफ करते हुए कहता है, बहुत अच्छे, इसी तरह से ठरकी एनर्जी बाहर निकालते रहो जिससे सारे डीमन यहाँ पे भागते हुए आएंगे। हम लोग देखते हैं कि वो शॉट अपनी एनर्जी को रिलीज करती है तो आसपास के जितने भी डीमंस थे और उनके अंदर की हवस जाग उठती है और उनके मुंह के अंदर पानी आने लगता है। और हम देखते हैं कि वहां पे कई सारे डीमंस इकट्ठा हो जाते हैं जो कि चैंग के इमॉर्टल टेम्पल को चारों तरफ से घेर लेते हैं और बस हमला करने के लिए शुरू ही हो रहे थे। चैंग उनकी तरफ आगे बढ़ते हुए कहता है कि बहुत सही, आ गए, मुझे तुम्हारा ही इंतजार हो रहा था। इसके बाद चैंग अपनी पावर को रिलीज करता है और वो बस आगे से एक ही हमला करता है और आसपास जितने डीमन तुम्हें पहले दिख रहे थे वो सभी हवा में गायब हो जाते हैं। और चैंग एक ही झटके में लाखों डीमंस को यूं ही मार देता है, जिसको देख के उन पांचों के भाई पसीने छूट जाते हैं और वो पांचों एक साथ अपने मन के अंदर यही सोचते हैं कि वो फ्यूचर में कभी भी चैंग को जरा सा भी नाराज नहीं करेंगे, नहीं तो क्या पता कब चैंग उनकी भी कह के ले ले। लेकिन सिस्टम चैंग को बताता है कि उसे सिर्फ चौंतीस सौ ही फील्ड पॉइंट मिले हैं, जबकि उसने इतने सारे लाखों डीमंस को मारा था। इसीलिए चैंग सोचता है कि उसे सिर्फ नासेंट सोल रियलम के कल्टीवेटर्स को वही मारना पड़ेगा, तभी उसे काफी अच्छे पॉइंट मिलेंगे, नहीं तो वो ऐसे लाखों को मारता रहेगा लेकिन उसे जरा सा भी रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। जिसके बाद वो शॉट की तरफ देखते हुए सोचता है, ऐसा लगता है कि जितने भी कल्टीवेटर्स ऊपर से आए थे वो सभी यहाँ पे नहीं पहुंचे हैं। इसके बाद चैंग पीछे मुड़ता है और उन तीनों डीमन से कहता है कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक काम है। और चैंग उन लोगों से पूछता है कि आसपास के माउंटेन्स के आसपास तुम तीनों में से सबसे ज्यादा फेमस कौन है। इस पे स्नेक और होंग आगे से चिल्लाते हुए कहते हैं मैं मैं। तो फिर चैंग उन लोगों से कहता है कि मुझे तुम्हारे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इसके बाद वो टोबा से कहता है कि ये काम तुम्हारे लिए है, तुम्हें आसपास के डीमंस के पास जाना है और ये बात चारों जगहों पर फैला देनी है कि इमॉर्टल सार्ट यहाँ पे रखी हुई है और जैसे ही तुम्हारा ये काम पूरा हो जाएगा तो मैं तुमको बुरी तरीके से ट्रीट नहीं करूंगा। जिसके बाद चैंग अपने पास से तीन एलजीएस को बाहर निकालता है और वो टोबा को दे देता है और उसे कहता है कि ये तुम्हारा रिवॉर्ड हुआ। जिसके बाद अगला सीन एक हफ्ते बाद का होता है। हम लोग शॉर्ट सेट के सुप्रीम एल्डर और उसके मास्टर को देखते हैं और ये दोनों ही लिंक के ग्रैंडफादर और फादर है। सेक्ट मास्टर अपने सुप्रीम एल्डर से कहता है कि हमने सुना था कि कियांटो ने ये बताया था कि लिंक के हाथों में वो इमॉर्टल शॉट है और जितने भी इमॉर्टल्स हैं वो सभी ऊपर से नीचे आ चुके हैं। अगर लिंक के हाथों में वो शॉट देख ली जाती है तो इससे हमारे शॉट और लिंक को काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है और पूरे सेक्ट का खात्मा किया जा सकता है। इसीलिए कुछ भी दुविधा हो उससे पहले हमें ट्रेजर को वापस लौटा देना चाहिए। इसीलिए वो दोनों उड़ते हुए डायरेक्ट चैंग टेम्पल की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं। उसी टाइम पे हम लोग चैंग को देखते हैं और चैंग चुपचाप आराम से बैठा हुआ अंगूर खा रहा था और कियान उसके पैर दबा रहा था। तभी चैंग को भी महसूस होता है कि उसके domain के अंदर कोई तो आ गया है, इसीलिए वो उठ के काफी ज्यादा खुश हो जाता है। लेकिन कियान के उन दोनों के औरा से महसूस हो जाता है कि वो दोनों कौन है, इसीलिए वो चुपचाप वहां से खिसक लेता है क्योंकि उसे इस बात का डर था कि कहीं उन दोनों ने कुछ ज्यादा बक दिया तो चैंग उसे तुरंत के तुरंत ही मार देगा। जिसके बाद चैंग भागते हुए जाता है और उन दोनों से पूछता है क्या वो दोनों यहाँ पे इमॉर्टल स्वॉर्ड को छीनने के लिए आए हैं। लेकिन उसी टाइम पे टेम्पल के अंदर से लिंग बाहर निकलती है जो कि टेम्पल की साफ सफाई कर रही थी और वो जैसे ही अपने फादर और ग्रैंडफादर को देखती है तब वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है, जिससे चैंग अपने मन के अंदर सोचता है धत तेरी की, ये तो साले रिश्तेदार निकल गए, पैसे भी दे के नहीं जाएंगे। खैर लिंग के फादर उसे कहते हैं कि उसे तुरंत के तुरंत नाइन सेक्ट वापस चलना पड़ेगा इससे पहले कि आपदा आ जाए। लेकिन लिंग आगे से जाने से मना कर देती है और वो कहती है कि वो कहीं भी नहीं जाएगी। लिंग के फादर आगे से कहते हैं कि तुमने अभी मास्टर कहा, कौन है तुम्हारा मास्टर? जिसपे चैंग आगे से अपनी तरफ इशारा करता है तो फिर लिंग के फादर कहते हैं ये ये चींटी है तुम्हारा मास्टर, जिससे लिंग काफी ज्यादा घबरा जाती है और वो सोचती है कि फादर ऐसा ही सब कुछ बकते हुए जा रहे हैं, अगर मास्टर को गुस्सा आ गया तो बहुत खतरनाक चीज हो सकती है। इसके बाद वो चिल्ला के कहती है, फादर ऐसे मत कहिए, मास्टर बहुत खतरनाक आदमी है, वो अपने एक चट्टे से नासन सोल रियलम के बंदे को यूं ही मार देते हैं। लेकिन लिंग के फादर को इन सभी चीजों के ऊपर यकीन नहीं होता है और वो आगे से कहते हैं कि अगर चैंग सिर्फ थप्पड़ मार के किसी नासन सोल रियलम के बंदे को मार सकता है तो फिर वो अगली बार फूक मार के ट्राई करे। जिसपे चैंग आगे से कहता है, हम्म good idea, I can try that. लेकिन चैंग की इस हरकत को देख के वो और ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं और उसके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन उसी टाइम पे जब वो अपने बगल में देखते हैं तब हम लोग देखते हैं कि वहां पे टोबा और हांग आ चुके थे, जिसको देख के वो दोनों काफी ज्यादा घबरा जाते हैं क्योंकि वो दोनों डीमंस काफी ज्यादा शक्तिशाली थे और उनकी एबिलिटी के साथ वो कभी भी डीमंस के साथ फाइट करने के बारे में सोचेंगे भी नहीं। होंग आगे से पूछती है, क्यों भाई, क्या यहाँ पे शॉट लेने के लिए आए हो क्या? जिसपे वो दोनों बड़े प्यार से कहते हैं कि हम यहाँ पे अपनी आपसी फैमिली के मंजिल से आए हैं, हमारा शॉट से कोई भी लेना देना नहीं है। और वो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि यहाँ पे डीमन आ चुके हैं जो कि नासन सोल रियलम पे है, अगर इनके साथ फाइट होती है तो इसका अंजाम बेहद भयानक होगा और कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। लेकिन उसी टाइम पे लिंग आगे बढ़ती है जो कि सिस्टर होंग को बताती है कि ये दोनों मेरे रिलेटिव्स हैं, आपको उनके साथ कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जिसपे होंग आगे से कहती है, अच्छा ऐसी बात है, और जिसके बाद वो दोनों आगे से माफी मांगने लगते हैं। जिसके बाद होंग आगे बढ़ती है जो कि मास्टर से कहती है कि आपने जो हमें काम दिया था वो पूरा हो चुका है और सारा काम सही सलामत हो गया है, और ये सब कुछ अपनी आंखों से होते हुए देख के लिंग के फादर हैरान हो जाते हैं और वो सदमे में चले जाते हैं और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है। ऐसा लगता है कि वो यहीं पे मरने वाले हैं। लेकिन लिंग के ग्रैंडफादर अपने मन के अंदर सोचते हैं कि दो ताकतवर डीमंस इस बंदे को अपना मास्टर कह रहे हैं तो फिर इसे पक्का एक गॉड होना चाहिए। और वहीं पे चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि ये लिंग के फैमिली मेंबर्स हैं, पता नहीं इनकी एबिलिटी क्या होगी और ये कितने ज्यादा शक्तिशाली होंगे। जिसके बाद चैंग उन लोगों से कहता है कि तो तुम लोग किस बारे में बात कर रहे थे, क्या दोबारा कह सकते हो? जिसपे लिंग आगे से अपने फादर से कहती है, पापा कुछ तो बोलो, कुछ तो बोलो। लेकिन अफसोस लिंग के फादर कुछ भी बोलने लायक नहीं थे, इसीलिए ग्रैंडफादर उनकी जगह पे बोलते हैं और वो कहते हैं कि उन्होंने जो पहले गुस्ताखी की थी वो उसके लिए शर्मिंदा है, लेकिन वो दोनों यहाँ पे अपनी बेटी और पोती को वापस ले जाने के लिए आए हैं क्योंकि शॉर्ट सेक्ट को उसकी जरूरत है। इसीलिए लिंग के ग्रैंडफादर आगे से चैंग से कहते हैं कि उम्मीद करते हैं कि आप उसे रोकेंगे नहीं। लेकिन उसी टाइम पे लिंग आगे बढ़ती है जो कि रोते हुए कहती है कि वो मास्टर को फॉलो करना चाहती है और वो अभी के लिए अपने सेक्ट में वापस नहीं जाएगी। चैंग आगे से कहता है कि तुम दोनों ही उसके रिश्तेदार हो, इसीलिए मैं उसे रोकूंगा नहीं अगर वो खुद से जाना चाहती है, लेकिन अगर तुम लोग लिंग को फोर्स करते हो तो बेशक मुझे बीच में आना पड़ेगा और उसको यहीं पे रुकने के लिए बोलना पड़ेगा। जिसपे लिंग के ग्रैंडफादर आगे से बताते हैं कि इमॉर्टल्स अपर वर्ल्ड से नीचे आ चुके हैं और वो इमॉर्टल ट्रेजर को लेने के लिए यहाँ पे आने वाले हैं क्योंकि वो इमॉर्टल ट्रेजर यहाँ पे है और लिंग उसके साथ जुड़ी हुई है, इसीलिए इन सभी मामलों के बीच में उसकी जान को भी खतरा हो सकता है। इसीलिए लिंग की जान को कोई भी खतरा ना हो, इसीलिए हम लोग उसे वापस ले जाने के लिए आए हैं। यहाँ तक कि चैंग भी इस बात से काफी हैरान हो चुका था कि इमॉर्टल इतनी जल्दी नीचे भी आ गए हैं। घोस्ट बोन सेक्ट का एंसेस्टर नीचे आ चुका है जो कि अपनी पूरी टीम को रेडी करेगा, जिसके बाद वो इमॉर्टल ट्रेजर को लेने के लिए यहाँ पे आ जाएगा और हमारे पास जीतने का कोई भी चांस नहीं है।
वहीं पे कियान काफी खुश हो जाता है कि उसके एंसेस्टर वापस यहाँ पे आने वाले हैं, लेकिन उसी टाइम पे वो दोनों आगे बताते हैं कि कियान काफी ज्यादा चतुर और चालाक है, अगर उन लोगों का सामना उससे होता है तो उन्हें तुरंत गिव अप कर देना चाहिए और ट्रेजर को उसके हवाले कर देना चाहिए, क्योंकि इमोर्टल्स को समझ पाना नामुमकिन होता है। और उसने एक बार यहाँ पे आके ये भी कहा था कि उसे जैसे ही सॉर्ड मिल जाती है तो फिर वो पूरी तरीके से लिंग और पूरे सेक्ट को तबाह कर देगा, जिससे कियान की आंखें बाहर आने लगती हैं और वो सोचता है कि सालो तुम लोग बहुत हरामी हो, मेरे बारे में उल्टा सीधा बता रहे हो। जिसके बाद वो भागते हुए चंग के पास जाता है और उसके कंधे को दबाते हुए कहता है कि मैं तो आप ही का कुत्ता हूँ, मैं आपके साथ गद्दारी कैसे करबे, आप ही बताइए, मैं तो पूरा टाइम आप ही के साथ ही रहता हूँ। और वो दोनों जैसे ही देखते हैं कि कियान को पहले ही मार दिया गया है और वो अपनी सोल फॉर्म में है और वो चैंग के कंधे दबा रहा है, तो वो दोनों और ज्यादा हैरान हो जाते हैं और सोचते हैं क्या चैंग इतना शक्तिशाली है कि वो इमॉर्टल के साथ भी मुकाबला कर सकता है। और इसने अभी अभी लिंग को अपनी फैमिली कहा था, जिसका मतलब ये हुआ कि हम लोग भी इसकी फैमिली मेंबर्स में से एक हुए हैं। लेकिन उन दोनों को अभी भी लिंग की काफी ज्यादा चिंता हो रही थी और वो दोनों अभी भी यही बारे में सोच रहे थे कि उन्हें लिंग को यहाँ पे छोड़ के जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। चैंग उन दोनों से कहता है, ऐसा लगता है कि तुम दोनों अभी भी मेरे ऊपर शक कर रहे हो, तो फिर दो मिनट के लिए वेट करो, अभी कुछ ही देर में यहाँ पे कुछ मेहमान आने वाले हैं और देखना कि मैं उनकी मेहमान नवाजी कैसे करता हूँ। जिसके कुछ ही देर बाद हम लोग देखते हैं कि आसमान में कई सारे डीमंस आ जाते हैं जो कि सोल्ड नासन रियलम पे थे और वो सभी होंग से कहते हैं कि तुमने कहा था कि यहाँ पे ट्रेजर है और साथ ही में इंटरनल बॉडी वाला बंदा भी है, तो क्या बता सकती हो कि वो कहाँ पे है। होंग उन लोगों से कहती है कि हाँ, मैंने तुम लोगों के लिए दावत बिछा के रखी है, नीचे तो आओ। लेकिन उसी टाइम पे वो दोनों इतने सारे डीमंस को देख के काफी ज्यादा घबरा चुके थे, क्योंकि उन दोनों ने कभी भी इतने सारे हाई लेवल के डीमंस को एक साथ इकट्ठा नहीं देखा था। उसी टाइम पे लिंग अपने पास इमॉर्टल स्वॉर्ड को बाहर निकालती है और वो उन दोनों से कहती है कि डरने की बात नहीं है, जरा मेरे हाथों में तो देखो क्या है, ये चीज मुझे मेरे मास्टर ने दी है। जिसपे वो दोनों उसे तुरंत कहते हैं कि वो स्वॉर्ड तुरंत के तुरंत छुपा लो, उन डीमंस को देखने मत देना कि तुम्हारे हाथ में ये स्वॉर्ड है। उसी टाइम पे हम उन सभी डीमंस को देखते हैं जो कि कहते हैं कि हमें स्वॉर्ड तो मिल चुकी है, लेकिन इंटरनल बॉडी वाले के साथ क्या करें। जिसपे कुछ डीमंस कहते हैं कि वो बॉडी मेरी है, मैं उसको सिक कबाब बना के खाऊंगा। जिसके बाद चैंग उन दोनों में से किसी दो डीमन से कहता है कि तुम लोग आंखें खोल के देखना, ठीक है। जिसके बाद चैंग आगे बढ़ता है और वो अपने पैरों को फैला के वहां पे नाचना शुरू कर देता है, जिससे उन सभी डीमंस का मुंह बन जाता है और वो सभी सोचते हैं कि ये हमारी बेइज्जती कर रहा है। और उसी टाइम पे लिंग और उसके ग्रैंडफादर अपने मन के अंदर सोचते हैं कि ये सच में इन डीमंस को मार भी सकता है। लिंग उन दोनों को समझाते हुए कहती है कि मास्टर आमतौर पे ऐसा नहीं करते हैं, वो कुछ सोच रहे होंगे। लेकिन उसी टाइम पे हम लोग होंग को देखते हैं जो कि चेंग के ऊपर दीवानी हो चुकी थी। इसके बाद चेंग वहाँ पे अपनी पावर को रिलीज करता है और वो एक ही झटके में उन सभी डीमंस की पावर को बढ़ा के उन्हें गुब्बारे की तरह फोड़ देता है और एक ही बार में कई सारे डीमंस को मार देता है और उसे टोटल पंद्रह हजार फील्ड पॉइंट मिलते हैं। और चेंग टाइम बिल्कुल ना वेस्ट करते हुए तुरंत एरिया को बढ़ा देता है और साथ ही में domain को अपग्रेड भी कर देता है। शुरुआत में उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है, इसीलिए वो सभी हैरान रहते हैं, लेकिन जब उन्हें समझ में आता है तब वो सभी चिल्लाते हुए कहते हैं कि ये था क्या बे, क्या उसने अभी सच में लॉ ऑफ पावर का यूज किया था जिसकी मदद से उसने उन सभी डीमंस की पावर को बढ़ा के उन्हें गुब्बारे की तरह फोड़ दिया।
फिर वो दोनों एक दूसरे से मन के अंदर बात करते हुए कहते हैं, क्या ये सच में एक इमोर्टल बन चुका है? इस पर लिंक के ग्रैंडफादर बताते हैं कि अगर इमोर्टल अपर वर्ल्ड से लोअर वर्ल्ड के अंदर आते हैं, तब उनकी पावर को सरपास कर दिया जाता है लॉ की वजह से। इसीलिए वो चाहे जितने भी शक्तिशाली हो जाए, लेकिन वो नीचे आने के बाद किसी की भी ताकत को नहीं बढ़ा सकते हैं और न ही लॉ की पावर का यूज़ कर सकते हैं। तो फिर लिंक के फादर आगे से कहते हैं कि वो बड़ी आसानी के साथ लॉ की पावर का इस्तेमाल कर सकता है। जब हमने उसे इमोर्टल के बारे में बताया तब भी वो डरा नहीं। तो फिर क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि वही लेजेंडरी इमोर्टल स्लेयर है? वहीं पे चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि यही तो असली फ़ायदा है मांगा manhwa पढ़ने का, सब कुछ कूल लग रहा है। अगर मेरा बस चले और मेरे पास फ़ील्ड पॉइंट हो तो तुम्हें इस पूरी दुनिया को अपने कंट्रोल में कर लूँ और इस पूरी दुनिया को अपने उंगलियों पे नचाऊं। दरअसल वो सभी लोग domain के अंदर है तो domain के अंदर जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सभी को चैंग सुन सकता है। इसीलिए वो चाहे मन में बात करे या फिर बोल के, चैंग उन्हें आसानी के साथ सुन सकता है। उसी टाइम पे सिस्टम चैंग को बताता है कि उसका अपग्रेडिंग पूरा हो चुका है और इसका सिस्टम नया बन चुका है। और साथ ही में सिस्टम के अपग्रेड होने की वजह से चैंग को एक नई स्किल भी मिली थी जिसका नाम है true solution of immortal path. उसी के बाद हम लोग देखते हैं कि चैंग की बॉडी से उसका इमोर्टल एसेंस यानी कि उसकी इंटरनल सेंट वो काफ़ी जोरों से बाहर बहने लगती है, जिससे जितने भी लोग आसपास थे वो सभी दीवाने होने लगते हैं। और चैंग को भी समझ में नहीं आता है कि उसकी इंटरनल बॉडी इतनी अचानक से बाहर क्यों निकलने लगी है और उसकी सील के साथ क्या हुआ। उसी टाइम पे वो सभी लोग उसके ऊपर झपट्टा मार देते हैं और उसे खाने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन चैंग अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और वो उन्हें दबा के नीचे गिरा देता है और उसे समझ में नहीं आता है कि उसकी सील के साथ क्या हो गया है, वो इतनी जल्दी गायब नहीं हो सकती थी। इसके बाद चैंग के सामने सिस्टम की विंडो आती है और सिस्टम उसे बताता है कि ऐसा उसकी नई skill the solution of immortal path की वजह से हो रहा है और मैं ये नाम दोबारा नहीं लूँगा। तो फिर सिस्टम चैंग को बताता है कि उसकी मदद से उसकी जो एबिलिटी है यानी कि उसका नेचुरल टैलेंट जो कि है डीमंस को अट्रैक्ट करना अपनी इंटरनल बॉडी की वजह से वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी, यानी कि उसकी सेंट और ज़्यादा बढ़ने लगेगी। खैर ये स्किल उसके जरा से भी यूज़ की नहीं थी, बल्कि वो और ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है, क्योंकि बेचारा गलती से भी अगर domain के बाहर चला गया और डीमन ने हमला कर दिया तो वो तुरंत के तुरंत वहीं पे सेक कवा बन जाएगा। लेकिन उसी टाइम पे सिस्टम चैंग को खुश कर देता है और उसे ये बता के कि उसे एक गिफ्ट पैक भी मिला है, जिससे चैंग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और वो कहता है कि लाओ भाई। इसके बाद गिफ्ट पैक खुलता है तब उसको एक एक्सपीरियंस कार्ड मिला था और चैंग इसका इस्तेमाल करके किसी भी ऑर्डिनरी आइटम को एक इमोर्टल आर्टिफैक्ट में बदल सकता था। इसीलिए चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर मैं इसका इस्तेमाल अपने ऊपर करूँ तो फिर क्या मैं सच में एक इमोर्टल बन सकता हूँ? तो फिर क्या मेरी ब्लॉक हुई मरीडियंस वो फिर से ठीक हो जाएँगे? लेकिन तभी सिस्टम उसे बताता है कि होस्ट आपसे कितनी बार कहा गया है कि गाड़ी साबुन सूख के मत आया करिए, ये कार्ड सिर्फ़ आइटम्स के ऊपर इस्तेमाल होगा, आप तो कोई आइटम है नहीं, आप तो इंसान है। तो फिर चैंग अपने मन के अंदर सोचता है तो फिर ये कार्ड मेरे किस काम का, क्या मैं इसका इस्तेमाल अपने domain के ऊपर कर सकता हूँ? जिसपे सिस्टम उसे बताता है कि वो कर सकता है, लेकिन उसके लिए भी उसे फ़ील्ड पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन जब वो इसका इस्तेमाल कर लेगा तब domain पहले से और ज़्यादा एक्सपेंड होगी और उसकी ताकत और ज़्यादा बढ़ जाएगी और फ्यूचर में उसे कई सारे नए नए फीचर्स भी मिलेंगे। चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि सुनने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, चलो यूज़ ही कर लिया जाए। इसके बाद चैंग एक्सपीरियंस कार्ड का इस्तेमाल domain के ऊपर करता है और उसकी जो domain थी वो एक domain से ना रह के पूरी ट्रेजर लैंड के अंदर बदल जाती है। और ट्रेजर लैंड का मतलब तुम लोग इतना समझ लो कि वो जगह एक इमोर्टल लैंड बन चुकी है, यानी कि वहाँ पे हर पीली चीज सोना है। खैर उसी टाइम पे चंग जब पीछे मुड़ के देखता है तो जो सौ बैन थी उसका साइज बड़ा हो जाता है और वो फेरी से बच्चे में बदल जाती है, जो कि चैंग को मुस्कुराते हुए मास्टर कहती है। इसके बाद सौ बैन भागते हुए चैंग के पास चली जाती है उससे मिलने के लिए और वहीं पे होंग उसके कंधे दबा रहे थे। उसी टाइम पे हम उन दोनों को देखते हैं जो कि अपने मन के अंदर सोचते हैं कि फादर अभी हमने सिर्फ पलक झपकाई थी और ये पूरी जगह एक इमोर्टल लैंड में कैसे बदल गई। इसके बाद लिंग के फादर अपने फादर से पूछते हैं क्या इमोर्टल सिर्फ सच में इतना ज्यादा शक्तिशाली होता है, जिसपे उसके फादर उसे बताते हैं कि करीब दस हजार साल पहले एक इमोर्टल स्लेयर पैदा हुआ था जिसने अपर वर्ल्ड की ऐसी की तैसी कर दी थी और उसने कई सारे इमोर्टल्स के सर को कलम कर दिया था और वो इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली इमोर्टल स्लेयर कहलाया गया था। लेकिन उसके बाद वो पता नहीं कहाँ गायब हो चुका है। और लिंग के ग्रैंडफादर आगे से कहते हैं कि जब तक चैंग उनके सामने खड़ा है तब तक उन्हें किसी भी इमोर्टल से डरने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद वो दोनों बाप बेटे एक दूसरे की तरफ देखते हैं और आंखों आंखों में ही कहते हैं कि वो इस मौके को जाने नहीं देंगे जब उनके हाथों में इतनी अच्छे सोने की मुर्गी लगी है। जिसके बाद वो दोनों आगे बढ़ते हैं और चैंग की आंखों के सामने अचानक से प्रकट होते हैं और उसके सामने झुक के उससे कहते हैं कि अभी जो परेशानी दी थी उसके लिए माफी मांगते हैं और उसके बाद हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं। अब लिंग की सलामती आपके हाथों में, उसका अच्छे से ख्याल रखिएगा और जब भी मन करे तभी आप हमारे घर पे आ सकते हैं खेलने के लिए। लेकिन चंग लिंग के फादर से कहता है अच्छा सुनो, रास्ते के बीच में अगर कोई इमोर्टल मिले तो उसको मेरा एड्रेस बता देना और बता देना कि मैं उसका इंतजार कर रहा हूँ और मेरे पास कई सारे ट्रेजर भी रखे हुए हैं। और चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि जितने ज्यादा इमोर्टल आएंगे उतने ज्यादा मुझे फील्ड पॉइंट मिलेंगे। वहीं पे लिंग के फादर अपने मन के अंदर सोचते हैं कितना अच्छा बच्चा है, हमारे सारे दुखों को अपने कंधों पे ले रहा है। जिसके बाद वो आगे से साइन मारते हुए कहते हैं कि चिंता न करो, रास्ते के बीच में जितने भी इमोर्टल मिलेंगे उन सभी को यहीं पे भेज दूंगा। जिसके बाद लिंग के फादर अपनी बेटी के पास जाते हैं और उसके सर को सहलाते हुए उससे कहते हैं देखो बेटी, मास्टर को ज्यादा परेशान मत करना, अगर वो कहते हैं पोकेमॉन में बदल जाओ तो फिर पोकेमॉन में बदल जाना, क्योंकि अब हमारे पूरे सेट का फ्यूचर तुम्हारे हाथों में है, इसीलिए तुम्हें फ्यूचर में उसे शादी करके उसको हमारे सेट का दामाद बनाना है। लेकिन लिंग को वो सभी बातें उसके सर के ऊपर से जा रही थी और वो आगे से कहती है कि पापा आप ये कैसी अनाप शनाप बातें कर रहे हैं। उसी टाइम में हम लोग सौ बैन को देखते हैं जिसका सर चकराता है और वो अचानक से फिर से छोटी हो जाती है। चैंग होंग से पूछता है कि जरा देखो तो सौ बैन के साथ क्या हुआ है। होंग ये देख के हल्का सा तो हैरान होती है, जिसके बाद वो चैंग को बता देती है कि सौ बैन ने डीमन पाथ को चुना है। होंग बताती है कि ज्यादातर स्पिरिचुअल ग्रास इल्फ में बदलती है और वो डिमोनिक पाथ को नहीं चुनती है, लेकिन अगर किसी को डिमोनिक पाथ चुनना होता है तो फिर उन्हें स्पिरिचुअल एनर्जी को एब्जॉर्ब करना पड़ता है मून एंड सन की। और होंग को कई साल लग चुके थे उसे डिमोनिक पाथ के अंदर आने के लिए, लेकिन जब वो डिमोनिक पाथ के अंदर आई तब वो एशियन फॉक्स क्लैन की सबसे जीनियस में से एक थी।
लेकिन साओ बैन को सिर्फ एक दिन भी नहीं लगा और उसने डिमोनिक पाथ को बड़ी आसानी के साथ चुन लिया है। साओ बैन अपनी फिगर को अभी के लिए मेंटेन नहीं कर पा रही है क्योंकि उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी अभी सही से संतुलित नहीं हुई है। लेकिन साओ बैन का जो टैलेंट है वो पीयरलेस है, वो जीनियस में से भी जीनियस है। लेकिन जब एक बार साओ बैन अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को सही से एब्जॉर्ब कर लेगी और वो अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को मेंटेन करना सीख सीख जाएगी, तब उसकी बॉडी फिर से चेंज होने लगेगी और वो एक नई शेप में आ जाएगी। जिसे चैंग के मन के अंदर एक विजन झम से आता है, जहाँ पे साओ बैन फिर से बड़ी हो चुकी थी और वो चैंग से कहती है, थक चुके हो, आ जाओ मेरी गोद में लेट के आराम कर लो। जिसको सोच के चैंग अपने मुंह के ऊपर तिरछी मुस्कान देता है, बिल्कुल इस मीम की तरह। जिसके बाद चैंग होंग से कहता है कि होंग भी एक डिमन है, इसीलिए साओ बैन की एक्सरसाइज और उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी की जितनी भी जिम्मेदारी है वह सभी होंग के ऊपर जाती है, क्योंकि होंग चैंग की सबसे फेथफुल सबॉर्डिनेट में से एक है। जिससे होंग को एक बहुत बड़ा झटका लगता है और वो अपने मन के अंदर सोचती है सबसे ट्रस्टेड सबॉर्डिनेट, और वो अपने मन के अंदर सोचती है कि मास्टर के पास भी कमाल का टैलेंट है, वो साओ बैन को खुद ही ट्रेनिंग दे सकते हैं और उसे एक अच्छा डीमन बना सकते हैं। लेकिन होंग अपने मन के अंदर सोचती है कि चैंग उसका टेस्ट लेने वाला है, क्योंकि भले ही होंग एक डीमन हो लेकिन उसके पास इतना अच्छा माना नहीं रहता है कि वो किसी को ट्रेनिंग दे सके। लेकिन चैंग ने फिर भी उसे ऐसा काम दिया है जो वो नहीं कर सकती है। शायद से चैंग उसका टेस्ट लेना चाहता है और वो आगे से कहती है कि वो भले ही साओ बैन को सही से ट्रेनिंग करवा ना सके, लेकिन वो अपनी पूरी कोशिश करेगी कि साओ बैन बहुत अच्छे से सीख सके। और होंग अपने मन के अंदर सोचती है कि वो साओ बैन को अपने सेक्ट के अंदर लेके जाएगी, भले ही वो लोग किसी बाहर वाले को ट्रेनिंग नहीं देने देते हैं, लेकिन इसके बावजूद साओ बैन का जो टैलेंट है वो काफी ज्यादा है, तो फिर शायद सेक्ट वाले मान जाएंगे। जिसके बाद चैंग साओ बैन को होंग के हवाले करते हुए कहता है कि अब चैंग की खुशियां होंग के हाथों के अंदर है, उसे काफी अच्छी खुशियां लेके आनी है। जिसके बाद होंग साओ बैन को लेके वहां से निकल जाती है और चैंग दुपट्टा लहराते हुए कहता है कि अगली बार आना तो खुशियां लेके आना। उसी के बाद टोबा शर्माते हुए चैंग के पास जाता है और उसे कहता है मास्टर मैं अभी भी यहीं पे हूँ, मुझे भी कुछ काम दीजिए। चैंग उसे कहता है कि अभी तो मेरे पास कोई काम नहीं है, तो फिर टोबा उसी के ऊपर टूट पड़ता है और उसको चाटना शुरू कर देता है। चैंग उसे कहता है हटो हटो वहां पे मत चाटो। और उसी टाइम पे हम लोग लिंग को देखते हैं जो कि चुपके से उन दोनों के इस प्यार को देख रही थी और वो हैरान रह जाती है। जिसके बाद अगला सीन हम लोग देखते हैं कुछ दिनों के बाद का होता है। हम देखते हैं कि चैंग बाहर की तरफ मस्त मौला घूम रहा था कि उसी टाइम पे उसके ऊपर एक स्नेक अटैक करता है और उसको खा जाता है। लेकिन चैंग वहां से अचानक से गायब हो जाता है और हमें बाद में पता चलता है कि वो बस एक चैंग का क्लोन था और चैंग पिछले तीन दिनों से वहां पे क्लोन को लगातार भेज रहा है, लेकिन वो कमीना सांप उसे बार बार मार दे रहा है। इसीलिए चैंग गुस्से में लिंग से कहता है कि वो आज स्नेक सूप पिएगा, जिसपे लिंग जल्दी से जाती है और वो स्नेक पकड़ के कहती है कि यस मास्टर अभी बना देती हूँ। जिसके बाद सिस्टम चैंग के सामने आता है और उसको बताता है कि उसका क्लोन काफी ज्यादा कमजोर है क्योंकि उसकी कल्टीवेशन काफी ज्यादा कम है, लेकिन अगर चैंग क्लोन को बनाते समय उसमें फील्ड वैल्यू ऐड कर देगा तो फिर क्लोन की कल्टीवेशन बढ़ जाएगी और वो गॉड लेवल तक भी जा सकता है। चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि जितनी ज्यादा फील्ड वैल्यू हाई होगी उतनी ज्यादा कल्टीवेशन हाई होगी और क्लोन बिल्कुल चैंग की तरह ही होता है, बिल्कुल शीशे की तरह।
और जब एक बार क्लोन मर जाता है तो फिर उसकी सिर्फ यादें रह जाती हैं जो कि एक्सपीरियंस की तरह होती है। जिसपे चैंग बेड के ऊपर उछलते हुए सोचता है कि फील्ड वैल्यू काफी ज्यादा कम है, लेकिन जैसे ही इमॉर्टल यहाँ पे आ जाएंगे तो चैंग उन्हें मार के फील्ड वैल्यू इकट्ठा करेगा, जिसके बाद वो सफर के ऊपर निकल जाएगा। लेकिन उसी टाइम पे हम लोग देखते हैं कि उन दोनों को डिमोनिक एनर्जी महसूस होती है और उन्हें पता चल जाता है कि कोई दूसरा डीमन उनकी तरफ आगे बढ़ रहा है। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहां पे एक फॉक्स डीमन आती है जो कि दिखने में पूरी व्हाइट थी, बस थोड़े से बालों कलर को छोड़ के। चैंग और लिंग जैसे ही उसको देखते हैं तो वो दोनों दीवाने हो जाते हैं। लिंग कहती है कि इसकी टांगे कितनी सफेद है भाई, और वहीं पे चैंग तो उसके ऊपर फिदा हो चुका था। जिसके बाद वो अपने मुंह के अंदर गुलाब रखता है और उस फॉक्स के ऊपर लाइन मारते हुए कहता है कि चलती क्या नौ से बारह। खैर वो फॉक्स ज्यादा नहीं उछलती है और वो अपना नाम बाई यूए बताती है और चैंग को बताती है कि उसे होंग ने यहाँ पे खुद भेजा है। चैंग उसे पूछता है कि होंग यहाँ पे क्यों नहीं आई है, तो फिर बाई हुए चैंग को बता देती है कि होंग को जेल के अंदर डाल दिया गया है, जिससे चैंग हल्का सा नाराज हो जाता है और वो कितना नाराज हुआ है ये तुम देख ही सकते हो। उसी टाइम पे हम लोग शॉर्ट सेक्ट को देखते हैं जो कि निंग का सेक्ट है। हम लोग देखते हैं कि बारह के बारह इमॉर्टल ने वहां पे हमला कर दिया था और सभी लोगों को मार दिया था। जिसके बाद वो लोग उन लोगों से पूछते हैं कि जरा ये बताओ कि इमॉर्टल शॉर्ट कहाँ पे है। लिंग के ग्रैंडफादर अपने मन के अंदर सोचते हैं कि वो कभी भी नहीं बता सकते हैं चेंग के बारे में, लेकिन उसी टाइम पे एक इमॉर्टल आगे बढ़ता है जो कि सोल सर्च टेक्निक का इस्तेमाल करता है और उसे लिंग के ग्रैंडफादर की मेमोरी से पता चल जाता है कि चेंग कहाँ पे है और उसे इमॉर्टल स्लेयर के बारे में भी पता चल जाता है। और सोल सर्च टेक्निक इस्तेमाल करने का एक साइड इफेक्ट होता है, या तो पर्सन पागल हो जाएगा या फिर वो मारा जाएगा। लेकिन वो सभी लोग सोचते हैं कि इमॉर्टल स्लेयर तो हजारों सालों पहले ही गायब हो चुका था और उन्हें पूरा यकीन था कि लोअर वर्ल्ड के अंदर उनका अपोनेंट कोई भी नहीं है, वो लोग यहाँ पे बाहुबली हैं और किसी को भी पेल सकते हैं। खैर वो लोग नाइन शॉर्ट सेट को वजूद मिटा देते हैं, जिसके बाद वो सभी चैंग की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं उसे इमॉर्टल स्वॉर्ड लेने के लिए। जिसके बाद हम लोग एशियन फॉक्स सेक्ट की मास्टर को देखते हैं जो कि एक फॉक्स डीमन एम्परर है और उनका नाम है निंगजो। और उन्हें भी पता चल जाता है कि इमॉर्टल लोअर वर्ल्ड के अंदर आ चुके हैं और उन्होंने तबाही मचाना शुरू कर दिया है। उसी टाइम पे वहाँ पे एक सर्वेंट आती है जो कि निंगजो से बताती है कि होंग यहाँ पे रहना नहीं चाहती है, इसीलिए उन्हें जबरदस्ती होंग को जेल के अंदर बंद करना पड़ा है, लेकिन वो निंगजो से मिलना चाहती है। वो सर्वेंट निंगजो से पूछती है कि वो लोग सौ बैन को अपने पास रख क्यों नहीं लेते हैं और वैसे भी उसके पास कोई भी कल्टीवेशन नहीं है। जिसपे निंगजो आगे से कहती है कि तुम्हें भले ही नहीं दिखाई दे रहा है कि उसके पास कोई भी कल्टीवेशन नहीं है, लेकिन उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो नाइन्थ ग्रेड को सरपास कर चुकी है और उसका जो ओरिजिन है वो बस एक नॉर्मली से घास से आता है जो कि एक जड़ी बूटी है और हमारे पूरे डीमन क्लैन के अंदर उसके जैसा कोई भी नहीं है। और अगर एक बार उसने कल्टीवेट करना शुरू कर दिया तो फिर उसकी कल्टीवेशन स्पीड जितनी हाई होगी उसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता है। इससे हमारे सेक्ट को डेवलप होने में कोई नुकसान तो नहीं होगा। जिसके बाद निंगजो उसे कहती है कि चलो गद्दारों से मिलते हैं जाके। जिसके बाद निंगजो होंग से जाके मिलती है तो उन लोगों ने होंग को एक जगह पे बांध के रखा था निंगजू होंग से पूछती है क्या वो अभी भी सेक्ट के अंदर नहीं रुकना चाहती है, जिसपे होंग आगे से हाँ कहती है और वो बताती है कि चैंग ने उसे मिशन दिया था और अगर वो लोग सौ वैन को अपने सेट के अंदर नहीं रखना चाहते हैं तो फिर वो लोग उन्हें जाने दें। लेकिन उसी टाइम में जितने भी सर्वेंट पीछे खड़े थे वो सभी होंग की बेइज्जती करने लगते हैं, ये कहते हुए कि उसने किसी इंसान को अपना मास्टर मान लिया है, लेकिन कोई भी इंसान उनका मास्टर नहीं बन सकता है। जिसके बाद वो सभी चैंग की बेइज्जती करने लगते हैं। तो फिर होंग को गुस्सा आ जाता है, जिसके बाद वो अपनी पावर्स को रिलीज करते हुए आगे से कहती है कि उनके पास इतनी क्वालिफिकेशन नहीं है कि वो सभी चैंग की बेइज्जती कर सके। ग्रैंडमा भी होंग की कल्टीवेशन को इतनी जल्दी से बढ़ता हुआ देख के हैरान हो चुकी थी और वो उसे पूछती है कि ये हमारे क्लैन की सीक्रेट टेक्निक की वजह से हुआ है जो तुम इतनी जल्दी ब्रेक थ्रू कर चुकी हो। जिसपे होंग आगे से कहती है, ठेंगा, ये मास्टर की क्रेडिट है, उन्होंने अपनी कल्टीवेशन का इस्तेमाल किया था हमारी क्वालिफिकेशन बढ़ाने के लिए। और होंग ग्रैंडमा से कहती है, सॉरी ये लोग ग्रैंडमा कह रहे हैं ना निंगजू को, तो वो मुंह से निकल गया। इसीलिए होंग निंगजू से कहती है कि अगर वो लोग मास्टर को फॉलो करते हैं तो फिर उनके सेक्ट को काफी ज्यादा फायदा होगा और उन्हें घाटा बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन निंगजू आगे से कहती है कि इमॉर्टल पहले ही लोअर वर्ल्ड के अंदर आ चुके हैं और भले ही उसका मास्टर कितना ही शक्तिशाली क्यों ना हो, लेकिन वैसे भी वो बहुत कमजोर होगा और चैंग की कल्टीवेशन ज्यादा से ज्यादा गॉड ट्रांसफॉर्मेशन तक होगी, जैसे कि अभी निंगजू की है। लेकिन इमॉर्टल्स जो कि अपर वर्ल्ड में जा चुके हैं वो इससे भी ज्यादा शक्तिशाली होते हैं और अभी इमॉर्टल स्वॉर्ड चैंग के हाथों में है, इसीलिए उसका इमॉर्टल से बच पाना नामुमकिन है। इसीलिए चैंग को अभी अपनी जिंदगी के बारे में सोचना चाहिए और उसे ये सोचना चाहिए कि वो अपनी जिंदगी इमॉर्टल से कैसे बचाएगा। जिसके बाद निंगजू वहां से जाते हुए होंग से कहती है कि उसे अच्छे से सोचना चाहिए, क्या उसके मास्टर की जिंदगी ज्यादा जरूरी है उसकी जिंदगी से बढ़ के। इसीलिए होंग अपने मन के अंदर सोचती है कि उसे तुरंत यहाँ से निकलना होगा ताकि वो चैंग को बता सके कि इमॉर्टल यहाँ पे आ चुके हैं। उसी टाइम पे हम लोग बाई यूवे को देखते हैं जिसको इमॉर्टल्स का ऑरा महसूस हो जाता है और वो अपने मन के अंदर सोचती है कि उसे तुरंत यहाँ से निकलना होगा, नहीं तो वो इमॉर्टल्स के चक्कर में फंस सकती है, क्योंकि होंग ने उसे भी यही कहा था कि वो बता के तुरंत यहाँ से निकल जाए। इसके बाद बाई यूवे चैंग की तरफ देखती है तब उसका मुंह थोड़ा सा अजीब था और उसे ऐसा लगने लगता है कि चैंग इमॉर्टल के प्रेशर की वजह से डर चुका है। लेकिन हम लोग चैंग को देखते हैं जो कि इस बात से गुस्से में था कि निंग जुए ने उसके सबऑर्डिनेट को पकड़ के कैसे रखा है। इसके बाद चैंग बाई यूवे से कहता है कि वो अपनी सो कॉल्ड ग्रैंड मदर को जाके बता दे कि अगर निंग जुए ने तीन दिनों के अंदर उसके सबऑर्डिनेट्स को रिलीज नहीं किया तो फिर फॉक्स क्लैन के साथ जो होगा उसके बारे में उन्हें अंदाजा भी नहीं है। जिससे बाई यूवे भी काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी कि चैंग को अपनी जिंदगी से ज्यादा उसे उसके सबऑर्डिनेट की चिंता है। जिसके बाद बाई यूवे चैंग से पूछती है क्या उसे इमॉर्टल की फिक्र नहीं हो रही है, जिसपे चैंग आगे से कहता है अच्छा वो मैं तो उनका कब से इंतजार कर रहा हूँ कि वो कब यहाँ पे आए और मुझे कब फील्ड पॉइंट मिलेंगे। उसी टाइम पे हम लोग निंग जुए को देखते हैं जो कि बड़े से पर्दे के अंदर देख रही थी कि कैसे इमॉर्टल एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन के ऊपर उड़ रहे हैं और इमॉर्टल शॉट को ढूंढ रहे हैं और उसके पीछे जितने भी सर्वेंट थे उन सभी की डर के मारे गीली हो चुकी थी।
इसीलिए निंगजो अपने मन के अंदर सोचती है कि उसने बिल्कुल सही डिसीजन लिया था जो उसने साओबैन और होंग को अपने पास बंद कर लिया है, क्योंकि अगर इमोर्टल्स को पता चल जाता कि शॉर्ट के चक्कर में डीमन सेक्ट भी उनके साथ जुड़ा हुआ है तो इसे डीमन सेक्ट के बहुत बुरे वाले लग सकते थे। इसीलिए उसे पूरा नाज था कि उसने पूरी तरीके से सही डिसीजन लिया है। जिसके बाद हम लोग बारह के बारह इमोर्टल्स को देखते हैं जो कि चैंग के टेरिटरी के पास पहुंच जाते हैं और वो लोग जैसे ही चैंग के domain को अंदर देखते हैं तब वो काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि चैंग की पूरी domain एक ट्रेजर लैंड में बदल चुकी थी और वहां पे इमोर्टल फ्रूट भी थे और साथ ही में काफी ज्यादा इमोर्टल एनर्जी भी बह रही थी। इसीलिए घोस्ट बोन सेक्ट का इंसेक्टर अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर वो इस पूरे ट्रेजर लैंड को अपने कब्जे में कर लेता है तो फिर वो कल्टीवेशन को काफी जल्दी जल्दी बढ़ा सकता है और वो कई हजारों सालों की कल्टीवेशन एक दिन के अंदर पा सकता है। उसी टाइम में हम लोग चैंग को देखते हैं जो कि अपने हाथों से दूरबीन बना के कहता है, एक दो तीन, हाँ पूरे टोटल बारह हैं, काफी अच्छे एक्सपीरियंस पॉइंट मिल जाएंगे। लेकिन हम लोग उसी टाइम पे लिंगजो और टोबा को देखते हैं जो कि काफी घबराए हुए थे इमॉर्टल के प्रेशर की वजह से। चैंग उन लोगों से कहता है डरते क्यों हो भाई, मेरे हूं ना, तुम लोग क्यों डरते हो। लेकिन उसी टाइम पे कोई चीज नीचे से आके धड़ाम से गिरती है और हमें पता चलता है कि वो लिंग के ग्रैंडफादर थे। लिंग जैसे ही अपने ग्रैंडफादर को इस बुरी हालत में देखती है तब वो काफी ज्यादा गुस्से में आ जाती है और वो सभी इमॉर्टल चैंग से पूछते हैं क्या तुम ही हो वो so called immortal slayer. Chang आगे से कहता है कि अगर तुम्हें सॉर्ट चाहिए थी तो फिर तुम्हें मेरे पास आना चाहिए था, तुमने मासूम लोगों को इन सभी चीजों में क्यों घसीट लिया। जिसपे वो आगे से कहते हैं कि ये मासूम लोग नहीं है, जब हमसे इन्होंने सवाल पूछा तब इन्होंने बताने से मना कर दिया, इसीलिए हमें इन्हें मारना पड़ा और वैसे भी ये चींटी है, ये क्या ही कर सकती हैं। लेकिन उसी टाइम पे लिंग जल्दी से आगे बढ़ती है और वो शॉट से उनके ऊपर एक जोरदार अटैक करती है, लेकिन उस अटैक से उन्हें कुछ भी नहीं होता है और वो आसानी के साथ उन्हें ब्लॉक कर लेते हैं। एंसेक्टर आगे से कहते हैं कि तुम्हारी जरूरत कैसे हुई उस शॉट से हमारे ऊपर हमला करने की। इसके बाद एंसेक्टर आगे से एक जोरदार अटैक लिंगजो के ऊपर करते हैं, लेकिन चैंग तुरंत आगे बढ़ता है जो कि बड़े आराम से उस अटैक को ब्लॉक कर लेता है और उसे न्यूलीफाई कर देता है। और वो सभी इमॉर्टल हैरान हो जाते हैं कि चैंग ने बड़ी आसानी के साथ एंसेक्टर के अटैक को ब्लॉक कर लिया। यहाँ तक कि भी एंसेक्टर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था क्योंकि वो अटैक काफी ताकतवर था। एंसेक्टर बाकी इमॉर्टल से कहता है कि उन्हें चैंग को हल्के में नहीं लेना चाहिए, उसके पास कोई ना कोई ट्रम्प कार्ड जरूर होगा। उसी टाइम पे हम लोग लिंग को देखते हैं जो कि रोते हुए चैंग से कहती है कि उसने अपने सभी को खो दिया है और उसके पास कोई भी घर नहीं बचा है। चैंग उसे संभालते हुए कहता है कि रोने की जरूरत नहीं है, चैंग लिंग का बदला जरूर लेगा और वो हर किसी को मिटा देगा जिसने भी उसकी आंखों में आंसू लाए हैं। जिसके बाद भाई चैंग इमॉर्टल शॉट को पकड़ता है और वो आगे से पावर्स को रिलीज करते हुए कहता है कि वो हर एक इमॉर्टल को आज यहाँ पे मार देगा। जिसपे वो सभी इमॉर्टल उसके ऊपर हंसने लगते हैं और उससे कहते हैं कि एक बच्चा हमें मारने वाला है, वाओ। जिसके बाद उनमें से एक इमॉर्टल पावर को रिलीज करते हुए शॉट को समन करने की कोशिश करती है, लेकिन एक मिनट बीत जाता है कुछ भी नहीं होता है, जिससे उन सभी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वो सभी सोचते हैं कि दूर होने की वजह से नेटवर्क कम पड़ गए हैं।
इसीलिए वो इमॉर्टल थोड़ा सा और पास जाती है और वो फिर से ट्राई करने की कोशिश करती है, लेकिन फिर से कुछ भी नहीं होता है, जिससे वो सभी और ज्यादा हैरान हो जाते हैं और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है कि इमॉर्टल शॉट को क्या हो रहा है। उसी टाइम पे हम लोग इमॉर्टल शॉट को देखते हैं जो कि हिलने लगी थी, लेकिन चैंग उसे कहता है कि अगर जाना है तो जाओ, मैं रोकूंगा नहीं। लेकिन वो शॉट चैंग के हाथों से निकलती ही नहीं है, जिससे एक इमॉर्टल को काफी जोर से गुस्सा आता है और वो चैंग के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ रहा था, लेकिन एक इमॉर्टल उसे रोक देती है और वो बताते हैं कि चैंग कुछ ज्यादा ही अजीब है, इसीलिए उन्हें इंतजार करना चाहिए। जिसके बाद वो लड़की एक बेहद खतरनाक टेक्निक का इस्तेमाल करती है जिससे पूरा आसमान गूंजने लगता है और वहाँ पे बिजलियां चमकने लगती हैं। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे सुप्रीम थंडर आती है जो कि इस बार कुछ ज्यादा ही खुश थी, क्योंकि उसे इस बार चैंग ने नहीं बुलाया था, उस इमॉर्टल ने बुलाया था। और इस बार सुप्रीम थंडर यहाँ पे किसी के टुकड़े टुकड़े करने के लिए आए थे। जिसके बाद वो नीचे की तरफ जाते हुए सोचती है कि चलो देखते हैं कि कौन इस बार चॉप होने वाला है। लेकिन जैसे ही उसकी नजर चैंग के ऊपर पड़ती है तो वो काफी घबरा जाती है, क्योंकि चैंग अभी भाई बाहुबली मोड में है, इसीलिए वो डर के मारे तुरंत वापस चली जाती है और कहती है कि उसका पेट खराब है, वो बाद में आएगी। जिसको देख के चैंग हंसने लगता है और वो आगे से बेइज्जती करते हुए कहता है कि मैंने तो सोचा था कि तुम्हारी ताकत कुछ ज्यादा ही महामहिम होगी, लेकिन तुम तो जरा से भी ताकतवर नहीं निकले, जिससे उन सभी इमॉर्टल्स के बाल जल जाते हैं और वो सोचते हैं कि ये कुछ ज्यादा ही उड़ रहा है। जिसके बाद तो इमॉर्टल आगे की तरफ भागते हुए चैंग के ऊपर हमला कर देते हैं। तो फिर चैंग आगे से इमॉर्टल शॉट का इस्तेमाल करता है और वो सामने की तरफ से एक बेहद खतरनाक स्लैश उनकी तरफ मारता है। वो स्लैश इतना ज्यादा शक्तिशाली था कि वो सभी इमॉर्टल डर के मारे कांपने लगते हैं और तुरंत उस अटैक को अवॉइड कर लेते हैं। एक इमॉर्टल उनसे कहता है कि जल्दी से उस शॉट को अवॉइड करो, नहीं तो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। लेकिन उसी टाइम पे वो सभी इमॉर्टल देखते हैं कि चैंग के स्लैश की वजह से स्पेस में क्रैक पड़ चुका था और वहां पे वर्ल्ड खुल चुका था, जिससे वो सभी इमॉर्टल और ज्यादा घबराने लगते हैं और कहते हैं कि क्या हो अगर हम लोग अभी लौट चलें और फिर से बाद में आए वनरेबल इमॉर्टल के साथ। लेकिन उसी टाइम पे वो लोग सोचते हैं कि ये जगह कॉन्टिनेंट है जो कि एक लोअर वर्ल्ड है और किसी के पास भी इतनी ताकत नहीं हो सकती है कि वो स्पेस के अंदर एक क्रैक ले आए और कोई मॉर्टल तो ऐसा कर भी नहीं सकता है। लेकिन उसी टाइम पे उन लोगों की और फटना शुरू हो जाती है क्योंकि जो चैंग था वो स्पेस के अंदर अपना हाथ डालने लगता है, जिसपे वो सभी इमॉर्टल चिल्लाते हुए कहते हैं कि ये तो और भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है, क्योंकि स्पेस कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे कोई भी इमॉर्टल अपना हाथ घुसेड़ दे, क्योंकि उसके अंदर डिस्ट्रक्टिव पावर होती है जो कि एक ही झटके में इमॉर्टल को अपने अंदर निगल लेगी और जिसके बाद इमॉर्टल सायोनारा। इसीलिए वनरेबल इमॉर्टल भी उस स्पेस की पावर से डरते हैं और उससे घबराते हैं। लेकिन उसी पल चैंग अपने हाथ को बाहर निकालता है और वो स्पेस क्रैक को ठीक कर देता है और वो अपने मन के अंदर सोचता है, मुझे तो लगा कि मैं सिस्टम से ब्लैकमेल होने वाला हूँ इस तरह की गड़बड़ करने के बाद, लेकिन किस्मत अच्छी है कि ये ठीक हो गया। जिसके बाद चैंग उनसे हंसते हुए कहता है कि आ जाओ, मैं तुम सभी को मारने के लिए रेडी हूँ। वो सभी इमॉर्टल एक साथ चैंग के ऊपर हमला कर देते हैं और कहते हैं कि एक साथ टूट पड़ो, मुझे पूरा यकीन है कि हम एक साथ उसे मार सकते हैं और उसके पास इतनी एबिलिटी नहीं रहेगी। लेकिन चैंग उनसे कहता है कि आ जाओ और वो जैसे ही domain के अंदर कदम रखते हैं तो फिर वो सभी इमॉर्टल एक ही जगह पे रुक जाते हैं और वो हिलते भी नहीं हैं।
इसके बाद चैंग लिंग से कहता है कि अपनी आंखें खोलो प्यारी डिसाइपल और अपनी आंखों से देख लो कि जिन्होंने भी तुम्हारे ग्रैंडपा और तुम्हारे फादर को परेशान किया था और उन्हें मार दिया है, वो सभी यहाँ पे कितनी बुरी मौत मरने वाले हैं। जिसपे उन सभी इमोर्टल की धीरे धीरे करके फटना शुरू हो जाती है और वो सभी आगे से चिल्लाने लगते हैं कि हम सभी अपर वर्ल्ड के इमोर्टल्स हैं, इमोर्टल जनरल्स। अगर हम सभी यहाँ पे मारे जाते हैं तो फिर वॉरनेबल इमोर्टल और इमोर्टल के खुद भी नीचे आएंगे और वो तुम्हें मार देंगे। लेकिन चैंग आगे से हंसते हुए कहता है कि मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता है, चाहे वो वॉर्नेबल इमोर्टल हो चाहे फिर इमोर्टल किंग, वो जैसे ही यहाँ पे आएंगे तो मैं उनको भी वहीं पे भेज दूंगा जहाँ पे तुम लोग जाने वाले हो। वो सभी इमोर्टल अब कुछ भी नहीं कर पा रहे थे और डर के मारे कांपने लगते हैं। इसके बाद चैंग वहाँ पे डिवाइन फ्लेम को रिलीज करता है और उन सभी इमोर्टल्स को जला के मारने लगता है और उनसे कहता है कि अपर वर्ल्ड के अंदर कई सारे कमजोर और मासूम लोग हैं जिनके साथ तुम कुछ भी कर सकते हो, इसीलिए उनके लिए मैं खड़ा होऊंगा और मैं उनको इंसाफ दिलाऊंगा, भले ही चाहे वो तुम लोग ही क्यों ना हो। मैं तुम्हें सजा दूंगा और तुम्हें मार दूंगा। इसके बाद चैंग इमोर्टल फ्लेम के जोर को और ज्यादा बढ़ा देता है और उन सभी को जला के मार देता है, जिसको देख के टोबा और कियान डर के मारे कांपने लगते हैं और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है। चैंगलिंग से कहता है कि उसे कल्टीवेट करके ताकतवर बनना है ताकि वो अपने ग्रैंडफादर और फादर की उम्मीदों के ऊपर खड़ी उतर सके। उसी टाइम में हम लोग निंगजू को देखते हैं जो कि अपने मैजिक सर्कल से ये सब कुछ होते हुए देख रही थी और वो जैसे ही उन सभी बारह के बारह इमोर्टल्स को जल के राख बनते हुए देखती है तब उसके पैर कांपने लगते हैं और वो डर के मारे कांपने लगती है और उसे यकीन नहीं होता है कि लोअर वर्ल्ड के अंदर भी कोई बंदा ऐसा है जो कि डिवाइन फ्लेम का यूज कर सकता है। लेकिन हम लोग चैंग को देखते हैं जिसने सिर्फ इमोर्टल्स को मारा ही नहीं था बल्कि उनको पिल में बदल दिया था और उनके लाइफ एसेंस को वो इकट्ठा कर लेता है और उसके पास बारह पिल हो जाती हैं। लेकिन उसे तभी पता चलता है कि कोई उनके ऊपर नजर रख रहा है, जिसके बाद वो अपनी एनर्जी को रिलीज करता है। तो इधर निंगजू का जो मैजिक सर्कल था वो टूट के बिखर जाता है और निंगजू कांपते हुए अपने मन के अंदर सोचते हैं कि किसी बंदे ने बारह के बारह इमोर्टल्स को एक ही स्लैश में राख बना दिया, तो फिर चेंग के सामने उसकी कल्टीवेशन की क्या औकात होगी और उसे डर के मारे पानी पीने का मन करने लगता है। उसी टाइम पे वहाँ पे बाई युवे आती है जो कि निंगजू को बताती है कि चेंग ने उसे तीन दिन की मोहलत दी है कि वो होंग और सौ बैन को तुरंत के तुरंत छोड़ दे, जिसपे निंगजू डर के मारे कहती है कि वो लोग उसे तुरंत ही छोड़ देंगे और एडिशन के तौर पे वो उससे माफी मांगने के लिए भी जा रहे हैं। और वो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि चेंग काफी दिल वाला होगा, इसीलिए शायद से वो निंगजू को माफ कर सकता है। उसी टाइम पे हम लोग टोबा और कियान को देखते हैं जो कि चेंग की तारीफ करते हुए कहते हैं कि चेंग तो कुछ ज्यादा ही कूल है, उसने एक ही झटके में बारह के बारह इमोर्टल्स को यूं ही जला के मार दिया। जिसके बाद चेंग उन बारह एसेंस को हार्वेस्ट करने लगता है, लेकिन उसी टाइम पे वो हंसते हुए सिस्टम से पूछता है कि मेरे फील्ड पॉइंट कहाँ पे हैं। तो फिर सिस्टम उसे कहता है कि होस्ट तुमने कुछ ज्यादा ही को मार दिया है, इसीलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा उन सभी फील्ड पॉइंट को कैलकुलेट करके तुम्हें बताने में। जिसपे चैंग को सांस में सांस आती है, नहीं तो उसे लगा था कि उसके सारे पॉइंट चले ही गए हैं। उसी टाइम पे लिंग आगे बढ़ती है जो कि चैंग के गले लग जाती है और उससे रोते हुए शुक्रिया कहती है। चैंग अपने मन के अंदर सोचता है कि उसे लिंग को कुछ बताना है, लेकिन अभी उसके हालात कुछ ज्यादा ही बुरे हैं, अगर वो इसे अभी की अभी कुछ बता देता है तो फिर आउटकम क्या आएगा चैंग को भी नहीं पता है। जिसके बाद चैंग लिंग से कहता है कि तुम अभी जाके आराम करो, जिसके बाद तुम बाहर आओगे तो मैं तुम्हें कुछ बता दूंगा। और जिसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है।